जय हिंद दोस्तों, आपका स्वागत है e shiksha with Saurabh YouTube channel पर। और आज हम इतिहास की क्लास में बात करेंगे। हमने उत्तर वैदिक काल में बहुत सारे टॉपिक पढ़ लिए थे। उत्तर वैदिक काल में आ, मैंने शायद पीछे एक ही क्लास ली है, उसके आगे हम चलेंगे, ठीक है। तो उत्तर वैदिक काल में हमने आप लोगों को ये बता दिया था कि आर्य का विस्तार कैसे किया और सतपथ ब्राह्मण से क्या क्या मिले थे। आज हम बात करेंगे राज्य निर्माण, मतलब जब वो राजा की तरह काम करते थे तो वो किस तरीके से काम करते, कोई पूरब में राजा होता तो क्या बोलते थे, या फिर जब राजा का निर्माण हुआ तो कौन कौन से लोग थे जिन्होंने भूमिका निभाई राजा बनाने में, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं उत्तर वैदिक काल। और ठीक है, पढ़ते रहिए और वीडियो कैसी लगती है ज़रूर बताया करिए, और ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो शेयर करिएगा, ठीक है। चलिए बात शुरू करेंगे राज्य निर्माण से। पहले समझिएगा, बात शुरू करेंगे राज्य निर्माण से। अब समझिएगा राज्य निर्माण ये लोग करते कैसे थे। देखिए, इस समय व्यवस्था ना तो राजतंत्रात्मक थी ना तो आनुवंशिक थी। मतलब समझिएगा, इस समय जो राजा बनते थे, जो राजा का निर्माण किया जाता था, वो तो ना ही आनुवंशिक था। देखिए, अगर आनुवंशिक नहीं है तो इसका मतलब ये अनुमान लगाया जा सकता है कि वो राजतंत्रात्मक होगा। हाँ, आनुवंशिक अगर नहीं है तो राजतंत्रात्मक होगा। तो अगर राजतंत्रात्मक अगर आनुवंशिक भी नहीं है और दूसरा राज और राजतंत्रात्मक भी नहीं है, आनुवंशिक भी नहीं है, राजतंत्रात्मक नहीं है। अब समझिए, जब आनुवंशिक भी नहीं है और राजतंत्रात्मक नहीं है तो कोई ना कोई तो और होगा ना। तो देखिएगा, तो उस समय जो राजा व्यवस्था होती थी वो निर्वाचन की व्यवस्था होती थी। कौन सी व्यवस्था होती थी? निर्वाचन की व्यवस्था होती थी। मतलब राजा को चुना जाता था। और किस काल की बात हो रही है? उत्तर वैदिक काल की। उत्तर वैदिक काल की बात हो रही है। और इसमें यह है कि जब राज राजा का निर्माण होता था वो तो ना तो राजतंत्रात्मक होता था ना तो आनुवंशिक होता था। कैसा होता था? निर्वाचन के आधार पर राजा का निर्माण किया जाता था। अब अगर राजा बनता है तो समझिएगा, एक राजा बनेगा तो सिर्फ एक, ज़रूरी नहीं है कि वो सिर्फ एक ही राज्य का राजा हो, ज़रूरी नहीं है। तो देखिए, एक चीज़ मैंने पीछे आपको कई बार बताई कि इस समय जो राजा होते थे वो कबीले के मुखिया होते थे, ठीक है। जैसे मान लीजिए कोई कबीला ए है, इसका राजा मान लीजिए एक्स है, कोई कबीला बी है इसका राजा वाई है, और कोई कबीला सी है इसका राजा जेड है। समझिएगा, जब ये अलग अलग कबीले थे, ए बी सी अलग अलग कबीले थे, तो इसके राजा एक्स वाई और जेड थे, तब अलग अलग थे। लेकिन अगर इन तीनों को मिला के एक जगह कर दिया जाए तो अब इन तीनों का जो राजा होगा वो कोई एक होगा, चाहे ए होगा चाहे बी होगा चाहे सी, मतलब कोई एक ही राजा होगा।
चाहे एक्स वाई जेड में से कोई होगा, मतलब तीनों को मिला के अब जो राजा बनेगा वो एक बनेगा इन्हीं में से। चाहे अगर एक्स बनाना है तो एक्स बना दीजिए, वाई बनाना है तो वाई, जेड बनाना है तो जेड। मतलब ये अगर प्रांत है, ए प्रांत, बी प्रांत और सी प्रांत, और यहाँ के ये राजा हैं, समझिएगा, थोड़ा सा समझ लेंगे तो आसान हो जाएगा। यहाँ ए का, ए प्रांत का राजा एक्स, बी प्रांत का वाई और सी प्रांत का जेड। अब जब ये तीनों को मिला देंगे तो प्रांत भी बहुत बड़ा हो जाएगा। जब प्रांत बहुत बड़ा हो जाएगा तो वहाँ का राजा तो अब एक हो जाएगा ना, राजा एक हो जाएगा। इसका मतलब है कि जो उत्तर वैदिक काल में राजतंत्रात्मक व्यवस्था चल रही थी उसमें ये होता था कि कबीले को, अलग-अलग कबीले को मिला के एक कबीला बना दिया जाता था। क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। अब क्या लिखेंगे कि राज्य निर्माण में अलग-अलग कबीलों को मिला के एक कबीला बना दिया जाता था और उस पूरे कबीले का राजा एक होता था। मतलब हमने ये समझाई ना बात, कबीला ए, कबीला बी, कबीला सी, तीनों का राजा एक्स वाई जेड होते थे। लेकिन जब ये तीनों एक में मर्ज हो जाते थे, एक में मिल जाते थे, तो उस समय जो राजा होता था वो सिर्फ एक्स होता था। एक्स चाहे वाई चाहे तीनों में से जो भी थोड़ा मजबूत और दावेदार अच्छा होता हो वो हो जाता था। या हो सकता है तीनों में से कोई ना हो, कोई और चौथा हो जाए जिसको वहाँ के लोग चाहते हों, समझते हो, तो ये चौथा हो सकता था। तो आपको ये समझ में आएगा राजा बनते कैसे थे। अब बात आती है कि सर चलिए ठीक है, अब एक क्वेश्चन पूछा था किस किस प्रांत को, किस किस कबीलों को मिला के कौन सा नया राज्य बनाया गया था, ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया था। ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। कोई दिक्कत परेशानी किसी को, किसी को कोई दिक्कत परेशानी? अब समझिएगा, हम लोगों ने पीछे बात करी थी जब हम दस राग युद्ध पढ़ रहे थे, तो उसमें हमने बताया था कि किन किन दो कबीलों के मध्य युद्ध, ऐसे ही कबीले बहुत सारे थे। अब बात आती है कौन कौन सा कबीला मिलके क्या क्या बनाता है, तो समझिएगा। आपने एक कबीला का नाम सुना होगा, भरत कबीला, सुना था? देखिए भरत कबीला और उसके बाद पुरु कबीला। कौन सा कबीला? पुरु कबीला। भरत कबीला याद रखेंगे, क्वेश्चन पूछा गया है, आपको याद रखना है। तो भरत कबीला और पुरु कबीला मिला के एक कबीले का निर्माण करते थे, जिसे कहते कुरु बोलते थे। क्या बोलते थे? कुरु। हाँ, तो ध्यान में रखेंगे क्या कि भरत कबीला और पुरु कबीला दोनों आपस में मिलते थे और एक तीसरा नया कबीला बनाते थे जिसे कहते कुरु कबीला। ठीक है, अब ये कुरु कबीला सिर्फ कबीला ना होके अब क्या बन जाता था? राज्य बन जाता था, क्योंकि तब बहुत बड़ा क्षेत्र हो जाता था, बहुत बड़ा प्रांत हो जाता था। तो आपको ध्यान में रखना है। इधर देखो, ओए, क्या लिख रहे हो?
वही।
बाद में लिख लेना, पहले पर समझ लो। देखो भरत कबीला और पुरु कबीला, हमने कहा ना मान लो ये कोई कबीला एक है, कबीला दो, अब ये दोनों कबीला मिलके एक नया कबीला बनाएंगे, कौन सा? कुरु कबीला। इसका मतलब ये हो गया कि अब दो प्रांत मिलके एक बहुत बड़े प्रांत का निर्माण करेंगे। बात समझ में आई? तो इसका मतलब हमें याद होना चाहिए, अगर कहीं एग्जाम में पूछा जाए कुरु कबीले का निर्माण किससे हुआ था, तो पुरु कबीला और भरत कबीला, दो कबीलों को मिला के निर्माण किया गया था।
भरत और पूर्व।
ठीक है, क्लियर है। आगे चले, देखिए एक क्वेश्चन और यहीं से क्रॉस क्वेश्चन बना हुआ था कि भरत कबीले के बारे में तो हमने लोग सुना है, अब पुरु कबीले के बारे में ये कहा गया इसे किस नाम से पुकारा जाता था, पुरु को पुरु कहा जाता था या किसी और नाम से, तो इसे कहा जाता था मृगवाचा। ये मृगवाचा कबीला, अब समझेंगे इसे क्या कहा जाता था, मृगवाचा कहा जाता था। याद रखेंगे, अगर वो ये पूछ दे कि पूर्व कबीला नाम दे दे तो ठीक है, नहीं तो क्या देगा, मृगवाचा कबीला, क्योंकि पूर्व कबीले का ही एक और नाम था मृगवाचा कबीला। अच्छा, मृगवाचा कबीले का एक बार पूछा गया कि इसका अर्थ क्या होता था,
मृग है कि मृग है?
मृग,
अच्छा मृग है।
समझिएगा हमने कहा कि पूर्व का एक और नाम था मृग, मृगवाचा कबीला। अब बात आती है कि अर्थ क्या होता था। कई बार पूछा गया कि मृगवाचा कबीले का अर्थ क्या होता था, इसका अर्थ होता है झूठ बोलने वाला। <laughs> झूठ
बोलने वाला।
बोलने वाला, तो ध्यान में रखना है झूठ बोलने वाला कबीला कौन सा था, पुरु कबीला। ठीक है, तो आपको ये समझ आएगा भरत कबीला पुरु मिला के कुरु कबीला बना रहे हैं। अब समझिएगा, एक क्वेश्चन ये पूछा गया कि चलिए सर भरत कबीला पुरु कबीला मिला के कुरु कबीला बन गया, ठीक है, तो कुरु कबीला था कहाँ, तो ये पड़ता था हस्तिनापुर में, हस्तिनापुर में, हस्तिनापुर में। तो आपको ध्यान में रखना है, दो तीन चीज़ें कॉमन सी हैं, वो आपको ध्यान में रखना है। क्या क्या कॉमन, भरत कबीला पुरु कबीला मिलके एक नया कबीला बनते हैं कुरु कबीला, और ये कुरु कबीला किस क्षेत्र में पड़ता था, हस्तिनापुर में। दूसरे पुरु कबीले को क्या बता, मृग वाचा कहा जाता था, और मृग वाचा का अर्थ होता है झूठ बोलने वाला, मतलब पूरे कबीलों में सबसे ज़्यादा झूठ यही बोलते थे। बोले खाना खाए, बोले नहीं, मतलब कुछ भी बोल देना, झूठ बोलने वाला कबीला कहा जाता था। तो मेरे हिसाब से ये वाला थोड़ा सा एक पॉइंट था, आपको क्लियर हो गया। अब समझिएगा, सिर्फ यही एक कबीले नहीं थे कि बहुत सारे कबीले हैं, सब मिल मिल के कुछ ना कुछ बना रहे थे। अब चलेंगे आगे, देखेंगे और कोई कबीला है क्या। अच्छा, एक चीज़ और ध्यान रखेंगे, आप अगर नोट बना रहे हैं तो जितना साफ सुथरा, हम तो लिख देते हैं गोजा गाजी करके, लेकिन आप जितना बेहतरीन लिखेंगे, सही बताएं, उतने सही मायने में आपको याद हो जाएगा, आपको भूलेगा भी नहीं और बहुत बढ़िया से याद हो जाएगा। और कभी बाद में भी पन्ना पलटेंगे तो आपको याद आ जाए, वो ये सब एकदम कंफर्म लिखा हुआ है। लेकिन अगर ऐसे ही बस डबाडोल करेंगे तो फिर बाद में दिक्कत होने वाली है। चलिए चलिए ठीक है, तो हम लोगों ने कुरु कबीला देख लिया था, आगे चलेंगे पांचाल। किसकी बात आएगी? पांचाल। अच्छा, ये सब जैसे हस्तिनापुर का नाम आपने महाभारत में सुना होगा और पांचाल का नाम भी महाभारत में सुना होगा। इसका मतलब ये समझ रहे हैं, ये महाभारत युद्ध जो लिखा गया है कि ये एक बहुत बड़ा उस समय का युद्ध था महाभारत, तो समझिएगा उसको एक नाटकीय तरीके से प्रस्तुत किया गया है। ये कबीला आपस में लड़ाई करते थे भाई, राजा जैसे तो भौकाल तो थी, ये कबीला आपस में जब लड़ते थे इनको अलग अलग तरीके से प्रस्तुत किया गया, एकदम भौकाल टाइप, कि ऐसा लगे कि ये बहुत बड़ा धार्मिक युद्ध था, धर्म के नाम पे लड़ाई होती थी। समझ रहे हैं आप? इसका मतलब आप ये अनुमान लगा सकते हैं कि सर महाभारत रामायण जैसा कुछ नहीं हुआ होगा, मे भी चांस है नहीं हुआ होगा, क्योंकि जो इतिहास हमें मिल रहा है, जो ग्रंथों में लिखा गया है, ग्रंथ अब समझें कहीं सिर्फ धार्मिक ग्रंथ में तो लिखा गया कि महाभारत हुआ है, तो देखिए वो भी चीज़ें लिखी गई हैं सिर्फ, लेकिन फैक्ट को पकड़ेंगे आप, तथ्य को पकड़ेंगे तो इन्हीं चीज़ों को उन लोगों ने एकदम थोड़ा सा धार्मिक तरीके से बाउंड्री टाइप बना के प्रस्तुत किया, तो वो हमें लगता है कि ये रियलिटी में हुआ होगा, जबकि ऐसा पढ़ने के बाद लगता है कि नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ होगा, इन लोगों ने अपने मन से। अभी देखिए, अभी जब हम बताएंगे ना ये राजा बनते थे तो कैसे बनते थे, तो उस समय और व्यवस्था खराब हो चुकी थी, कैसे शोषण होता था, वो चीज़ हम समझेंगे। देखिए अब बात करेंगे पांचाल कबीला। अब ये पांचाल पहले नहीं था, ये जो है एक कबीला था क्रीवी कबीला। क्या नाम है? क्रीवी कबीला, ठीक है। कौन सा कबीला है? क्रीवी कबीला। क्रीवी कबीले के साथ साथ में एक था तुर्वस कबीला। क्या नाम था? तुर्वस कबीला। अब क्या होता है समझिएगा, क्रीवी कबीला और तुर्वस कबीला जब आपस में मिलते हैं तो ये दोनों कबीले मिला के एक नए कबीले का निर्माण करते हैं जिसे कहा जाता है पांचाल कबीला। ठीक है, तो आपको ये भी याद होना चाहिए कि कीवी कबीला और तुर्वस कबीला मिलके किसका निर्माण करते थे? पांचाल कबीले का निर्माण करते थे। अब दिमाग में अगर सर हमने जो कुरु आपने बताया था कि वो हस्तिनापुर में, तो ये पांचाल कबीला किस क्षेत्र में था? तो समझिएगा ये पांचाल जो कबीला पड़ता था वो पड़ता था रुहेल खंड वाले क्षेत्र में, रुहेल खंड में पड़ता है। ठीक है, रुहेल खंड के आसपास वाला जो क्षेत्र है वहाँ पे इसका मिला हुआ कि पांचाल कबीला वो उस क्षेत्र में निवास करता था। ठीक है, आपको दो कबीले याद हो गए होंगे कि एक कुरु कबीला का निर्माण कैसे हुआ है, दूसरा पांचाल कबीले का। ये दोनों मेन कबीले थे उस समय के, और यही कबीले बाद में महाजनपद काल का निर्माण करेंगे, अलग अलग विभाजित होके धीमे धीमे महाजनपद काल आएगा तो बताएंगे। उसके पहले बहुत सारी कहानियाँ हमें जाननी है। देखिएगा अब और कुछ छोटे छोटे कबीले थे, उन लोगों ने अलग अलग तरीके से बना लिया था। एक क्वेश्चन पूछा गया था कि उस समय की कौशल देश एक हुआ करता था, कौशल देश। उस समय की इसकी राजधानी कहाँ होती थी? तो कौशल की राजधानी होती थी श्रीवस्ती। आप बस ऐसे ही लिख लेंगे कि कौशल की राजधानी होती थी, राजधानी होती थी कहाँ पे? श्रीवस्ती। ध्यान में रखेंगे, कौशल की राजधानी श्रीवस्ती रखेंगे। अब कहेंगे सर कौशल वाला क्षेत्र किसल बढ़ता था? तो अयोध्या के आसपास का क्षेत्र जो होता था, कहाँ के? अयोध्या के आस पास का क्षेत्र, ठीक है। अयोध्या के आसपास का जो क्षेत्र होता था वो कौशल वाला पड़ता था। और कौशल की राजधानी कहाँ होती थी? श्रीवस्ती होती थी। चलिए एक और क्वेश्चन पूछा गया था, अलग है, कि एक प्रांत था विधेय प्रांत, विदेह प्रांत। अब पूछा गया था इसकी राजधानी कहाँ है, ठीक है। बहुत सारे हैं एकदम, अभी जब महाजनपद पढ़ाएंगे तो वहाँ सोलह बताएंगे, सोलह की राजधानी बताएंगे कहाँ कहाँ पूछा गया है, ठीक है, तो ध्यान में रखेंगे। विदेह की राजधानी कहाँ थी एक पूछा गया है, तो इसकी राजधानी थी मिथिला। मिथिला का नाम भी आप लोगों ने सुना होगा महाभारत में, मिथिला। तो विदेह की राजधानी कहाँ थी? मिथिला में थी। और अगर ये पूछा जाए कि ये विदेह क्षेत्र कौन सा था, तो नेपाल का तराई क्षेत्र, नेपाल का तराई क्षेत्र, ठीक है, नेपाल के तराई क्षेत्र में ये विदेह वाला राज्य था। तो मेरे हिसाब से एक और समझिएगा, एक और होता था जिसका नाम था कैकेय। ये पूछा जाता था कि कैकेय किस क्षेत्र में पड़ता था, तो आपको बताएंगे पंजाब क्षेत्र में। किस क्षेत्र में? पंजाब क्षेत्र में, ठीक है, पंजाब क्षेत्र में। अब समझिएगा, छोटे छोटे कबीले मिलके बनाते थे, जैसे अभी पांचाल बनाया तो कहाँ पे हो गया, कीवी और तुर्वस कबीला मिलके बन गया पांचाल वाला कबीला, ठीक है। दूसरी बात, अब एक चीज़ और समझिएगा थोड़ा सा, उसके बाद कुछ छोटे छोटे प्रांत थे जिनकी राजधानी कुछ हुआ करती थी। जैसे कौशल की राजधानी कहाँ होती थी? श्रीवस्ती, याद रखेंगे, आगे अभी इसका काम पड़ेगा। विदेह की राजधानी मिथिला और कैकेय की राजधानी पंजाब वाले क्षेत्र में। इस कौन सा पंजाब? देख, कौशल वाला अयोध्या में और विदेह नेपाल तराई क्षेत्र में और कैकेय होता था पंजाब वाले क्षेत्र में। ये थोड़ा क्षेत्र याद रखें, यहाँ से एक दो क्वेश्चन पूछे गए। अब समझिएगा, जब ये कबीला, जैसे ये कबीला, ये कबीला, इस कबीलों का तो कोई मुखिया राजा रहा होगा ना, तो अब ये मिल के कुछ नया बनाएंगे तो पांचाल का राजा नया हो जाएगा, कोई ना कोई पांचाल का राजा तो होगा ना। अब ज़रूरी नहीं कि इन दोनों में से ही कोई राजा बने, कोई तीसरा भी राजा बन सकता है, तो परेशान होने की जरूरत नहीं है। हमने बताया है कि अब जब राजा जो बनेंगे, अब जो राजा बनेंगे वो किस आधार पर राजा बनते हैं? ना तो आनुवंशिक होते थे, ना ही राजतंत्रात्मक होते थे। आनुवंशिक का मतलब ऐसा नहीं है कि हमारे पापा बन गए तो हम भी राजा बनेंगे, हमारे दादा बन गए तो हमारे पापा राजा बने, ऐसा नहीं होता था। होता कैसा था कि निर्वाचन होता, आप अगर योग्य है तो राजा बनेंगे, नहीं तो निकलो यहाँ से।
बात समझ में आई कि अगर आप योग्यता रखते हैं तो आप राजा बनेंगे, अन्यथा नहीं। हाँ, अब यहाँ से क्वेश्चन क्या पूछा गया इसको ध्यान में रखना है कि दो सिद्धांत लागू होता था। एक होता था राजा की उत्पत्ति, क्या आ, मिला कहाँ से है कि राजा की कैसे होता था, आ, मतलब चुना जाता था, या फिर आनुवंशिक के तौर पे कुछ चीज़ें होती थी, या फिर निर्वाचन होता था, इसके साक्ष्य कहाँ से मिले हुए हैं। तो देखिएगा, हमने बताया कि राजा का जो स्वरूप होता था वो राजतंत्रात्मक जरूर था, लेकिन ना तो ऐसा था कि आनुवंशिक रहेगा या तो, लेकिन ये जरूर था कि राजा एक होता था, एक राजा होता था। अब समझेंगे, एक क्वेश्चन पूछा गया था कि राजा, चलिए शायद सही है कि राजा होता था, चाहे इन दोनों में से कोई हो, चाहे इसका एक नया राजा राजा होता था, लेकिन ये राजा होता था इसका साक्ष्य कहाँ से मिला है? तो एक क्वेश्चन पूछा गया था, राज, राजा की उत्पत्ति का सिद्धांत, राजा के उत्पत्ति का सिद्धांत किस ग्रंथ से मिला हुआ है? एकदम यही क्वेश्चन था कि राजा के उत्पत्ति का सिद्धांत किस ग्रंथ से मिला हुआ है, तो आप लिखेंगे राजा की उत्पत्ति का सिद्धांत, राजा के उत्पत्ति का सिद्धांत। अब बात आएगी सर राजा के उत्पत्ति का सिद्धांत मतलब कि राजा कैसे बनता था, कैसे चुना जाता था, तो ये कहाँ मिला है? तो एक याद रखेंगे ऐतरेय ब्राह्मण, किससे मिला हुआ है? ऐतरेय ब्राह्मण से क्या मिला हुआ है? राजा की उत्पत्ति का सिद्धांत। ठीक है, अब समझिएगा राजा की उत्पत्ति के सिद्धांत ऐतरेय ब्राह्मण, अगर लेकिन थोड़ा सा बदले या पूछे कि सर एक चीज़ बताइएगा, राजा के निर्वाचन, जैसे निर्वाचन होता था तो निर्वाचन की सिद्धांत कहाँ मिला है कि राजा का निर्वाचन होता था, तो राजा का निर्वाचन, अगर राजा का निर्वाचन होता है तो उसकी जानकारी हमें कहाँ से मिलती है? अगर राजा का निर्वाचन होता है तो इसकी जानकारी हमें कहाँ से मिलती है? तो इसकी जो राजा के निर्वाचन की जो जानकारी मिलती है वो मिलती है यजुर्वेद से। कहाँ से मिल, सॉरी, कहाँ से मिलती है? अथर्ववेद से। अथर्ववेद से किससे मिलती है? अथर्ववेद से। तो दो चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। क्या क्या ध्यान में रखनी है? ध्यान में ये रखना है कि राजा की उत्पत्ति का सिद्धांत जो होता था वो ऐतरेय ब्राह्मण से मिला हुआ है, और ये ब्राह्मण वंशानुगत वाली बात, लेकिन वहीं एक तरफ मिला हुआ कि जब राजा का निर्वाचन होता था तो किस ग्रंथ से मिला है? अथर्ववेद से। तो आपको दो चीज़ें याद रखनी है। क्या एक याद रखना है कि ये ऐतरेय ब्राह्मण में राजा की उत्पत्ति का सिद्धांत दिया गया है। दूसरी चीज़ निर्वाचन का सिद्धांत या निर्वाचन की जानकारी कहाँ मिलती है? अथर्ववेद से निर्वाचन की जानकारी मिलती है। तो आपको ये भी समझ में आ गया होगा कि ये लोग कैसे क्रियाकलाप करते थे। क्लियर है? अब चलिएगा, अब क्या होता था जैसे ये समझिए, जब राजा बनेगा, मान लीजिए सबका स्वभाव एक जैसा ही होता नहीं, सबका व्यक्तित्व भी एक जैसा नहीं होता। कोई राजा बहुत ज़्यादा ताकतवर हो जाता था पर सैनिक व्यवस्था अच्छा चला लेता था। जैसे गार्जियन होते हैं ना, मुखिया होते हैं, कोई कोई मुखिया ऐसे होते हैं घर का कामकाज बहुत अच्छे से चलाते हैं, सही बात है। जब बहुत अच्छे से चलाते हैं, कुछ ऐसे होते हैं थोड़ा बस चलता है घिसा पिटा, कुछ लोग होते हैं कम पैसे में बहुत बढ़िया चला लेते हैं, कुछ लोग ज़्यादा पैसा मिल जाता तभी नहीं चला पाते। वैसे ही राजा होते थे कि उनके पास सब व्यवस्था होते हुए भी वो अच्छा नहीं कर पाते थे, लेकिन कभी कभी उनकी व्यवस्था नहीं होती तब भी बहुत अच्छा करके व्यवस्था अच्छी बना लेते थे। अब जब ये ऐसा काम करते थे तो उसमें बहुत ज़्यादा राजा ऐसे होते जो बहुत ताकतवर हो जाते थे, जिनके पास सैनिक व्यवस्था बहुत अच्छी, अर्थव्यवस्था बहुत अच्छी हो जाती, हर चीज़ अच्छी हो जाती। अब ये क्या करने लगे, जब इनको थोड़ा भौकाल टाइट करने लगा, होने लगा, तो ये अब यज्ञ करने लगे थे। अलग अलग चीज़ के लिए अलग अलग प्रकार का यज्ञ ये करते थे। लेकिन उसके पहले ये जानेंगे कि ये राजा लोग अपने लिए उपाधि प्रयोग करते थे, समझेंगे, अपने लिए क्या प्रयोग करते थे, उपाधि प्रयोग करते थे। तो आपको ये ध्यान रखना है कि इस समय के राजा अब उपाधियां धारण करने लगे थे। क्या करेंगे, इस समय के राजा अब उपाधियां धारण करने, समझिएगा, लिखेंगे इस समय के राजा क्या धारण करते थे, उपाधि धारण करते थे। अब समझेंगे ना कौन, अब कहेंगे सर कौन सी उपाधि धारण करते थे, ये क्या कलेक्टर वगैरह लिखते थे अपने सामने? नहीं, कलेक्टर तो नहीं लिख रहे, उस समय का कुछ भौकाल टाइप जरूर लिखते थे। तो इस समय के राजा क्या धारण करते थे, उपाधि धारण करते थे। अब किस प्रकार की उपाधि धारण करते थे समझिएगा। मान लीजिए इनका ये पूरा एक राज्य है, ऐसे समझिएगा, ऐसे चारों तरफ फैला हुआ इनका पूरा राज्य है। तो अगर कोई राजा यहाँ पे है, मुख्य राजा यहाँ पे है, तो कोई राजा यहाँ से उत्तर की तरफ होगा, तो कोई पूरब की तरफ होगा, कोई दक्षिण की तरफ होगा, कोई पश्चिम की तरफ होगा। मतलब पूरे चारों तरफ में राजा जो होते थे वो अलग-अलग अपना नाम रखते थे, समझिएगा। जब कोई बीच में होगा तो वो उपाधि अलग धारण करेगा, तो इससे ये पता चल जाता था, जैसे यहाँ का कोई है तो यहाँ का राजा अलग उपाधि धारण करेगा, यहाँ का अलग करेगा, यहाँ का अलग करेगा और यहाँ का अलग करेगा। अब जब अलग करेगा तो अगर कहीं चारों पांचों की मीटिंग होगी तो पता चल जाएगा ना कि आप किस प्रांत से आए हो। इसलिए यहाँ के राजा अलग अलग उपाधि धारण करते थे। अब समझिएगा कौन क्या क्या उपाधि, जो राज्य के उत्तर में होता था, जो राज्य के उत्तर में होता था वो कौन सी उपाधि धारण करता था, विराट। कौन सी उपाधि धारण करता था, जो राज्य के किस दिशा में होता था, उत्तर दिशा में होता था। उधर के साइड के राजा क्या करते थे, विराट। अगर ये पूछे जो राज्य के पूरब में होता था, जो राजा राज्य के पूर्वी हिस्से में राजा करता था वो क्या होता था, वो होता था सम्राट।
सम्राट। बहुत सुने होंगे नाम, कुछ लोग विराट लगाते थे, कुछ लोग सम्राट लगाते थे। अब बात आती सर चलिए ठीक है, तो अगर मान लीजिए कोई ऐसा राजा है जो दक्षिण में राज्य कर रहा है, दक्षिण में राज्य कर रहा है, तो उसे हम क्या नाम देंगे? तो देखिए जो दक्षिण के राजा होते थे वो क्या नाम रखते थे, अपना उपाधि क्या लेते थे? भोज। ठीक है, ये उपाधि थी, नाम नहीं था, उपाधि थी। तो ये ध्यान में रखेंगे और किस दिशा में कौन सा, अब समझिएगा। अब कोई पश्चिम में बच गया, पश्चिम वाला, तो जो राजा पश्चिम में जाके राजा बनता था वो क्या करता था, वो एक उपाधि धारण करता जिसे कहा जाता स्वराट। क्या कहा जाता था? स्वराट। स्वराट, विराट, सम्राट और भोज। याद कर लेंगे, याद हो जाएगा? हाँ पक्का बात है, याद हो जाएगा। अब समझिएगा सर आपने ये तो बता दिया कि ठीक है आ, कि ठीक है, ये सब आपने उत्तर बता दिया, पूरब बता दिया, दक्षिण बता दिया, पश्चिम बता दिया। एक चीज़ बताइए, ये जो बीचवा में राजा होता था ये क्या होता था? तो जो इन चारों के बीच में राजा होता था, मुख्य राजा या प्रधान राजा होता था, उसे ही कहा जाता था राजा। उसे क्या कहते थे? राजा। अब बात समझ में आई, बात समझ में आ गई होगी आपको कि जो उत्तर का राजा होगा वो विराट, जो पूरब का सम्राट, नीचे का भोज और पश्चिम का स्वराट। लेकिन जो उन सभी का मालिक होगा एक होगा जिसे प्रधान राजा कहते थे या मध्य राजा के नाम जानते थे, जो मेन होता था, मुखिया होता था, उसे क्या कहते हैं? राजा कहते थे। एक क्वेश्चन पूछा गया था, ये जो बीच वाला राजा था इसका उल्लेख कहाँ किया गया है? तो राजा की जो उत्पत्ति का सिद्धांत हमने बताया था ना आपको अभी, ऐतरेय ब्राह्मण ग्रंथ थे, तो याद रखेंगे वहीं ऐतरेय ब्राह्मण में बताया गया था कि चारों दिशाओं के राजाओं का जो मुख्य होता था वो राजा होता था। इसका हमें जानकारी कहाँ मिलती है? ऐतरेय ब्राह्मण से। ऐतरेय ब्राह्मण ग्रंथ से हमें जानकारी मिलती है कि राजा की उत्पत्ति का सिद्धांत। इसके पीछे हमने बताया था राजा की उत्पत्ति का सिद्धांत वहाँ से मिलता है, जबकि राजा जब आनुवंशिक होता था तो उसके अथर्ववेद से मिलता था। तो देखिए राजा की उत्पत्ति दो तीन चीज़ याद रख लेंगे, उससे ज़्यादा नहीं पूछा जाएगा। अब ये राजा जब अलग अलग उपाधियाँ धारण कर लेते थे तो अलग अलग क्या करते थे, बनाते थे, यज्ञ करवाते थे। अब यज्ञ कौन करवाएगा? पंडित बाबा करवाएंगे। अब जब पंडित बाबा करवाएंगे तो ये बहुत सारा कर्मकांड करवाएंगे, ढोंग करवाएंगे, प्रपंच करवाएंगे, यही सब ताम जाम इनको यही करवाना था और यही काम करवाते थे। ठीक है, अगले वाले सेशन में मिलेंगे और ये समझेंगे ये राजा थे कौन कौन सा यज्ञ करवाते थे और यज्ञ से क्वेश्चन पूछा गया है और उस यज्ञ में भूमिका किसकी होती थी और उसी यज्ञ में शोषण किसका होता था। ठीक है, मिलेंगे अगले वाले सेशन में, तब तक के लिए सबको जय हिंद। और वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा, और अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा, नोटिफिकेशन ऑन करके जाइएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बताइएगा। ठीक है, मिलेंगे तब तक आगे, धन्यवाद।